स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। भारत की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन किस नदी में किया जाएगा? ए यमुना नदी, बी गंगा नदी, सी घाघरा नदी, डी सरयू नदी। आंसर डी सरयू नदी। एक्सप्लेनेशन भारत में पहली बार उत्तर प्रदेश के अयोध्या स्थित सरयू नदी में सौर ऊर्जा से चलने वाली नाव का संचालन किया जाएगा। इस नाव सेवा के संचालन की रूपरेखा उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा एजेंसी यूपीएनईडीए द्वारा तैयार की गई है। अगला प्रश्न, महाराष्ट्र सरकार ने राज्य के पहले ग्रीन अमोनिया प्लांट के लिए किसके साथ समझौता किया है? A Inox Air Products, B Chambal Fertilizers and Chemicals Limited, C Tata Chemicals Limited, D Inox Air Products. Answer A Inox Air Products. Explanation Maharashtra सरकार ने पाँच लाख एमटीपीए की क्षमता के साथ राज्य के पहले ग्रीन अमोनिया प्लांट के लिए आइनॉक्स एयर प्रोडक्ट्स के साथ एक समझौता किया है। इस प्रोजेक्ट पर कुल तीन बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च किए जाएंगे। इस प्लांट में ग्रीन लिक्विड अमोनिया का उत्पादन किया जाएगा। अगला प्रश्न,
शांति के लिए एशियाई बौद्ध सम्मेलन की बारहवीं महासभा का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ए काठमांडू, बी नई दिल्ली, सी ढाका, D Colombo. Answer B नई दिल्ली। एक्सप्लेनेशन उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने शांति के लिए एशियाई बौद्ध सम्मेलन की बारहवीं महासभा का उद्घाटन नई दिल्ली में किया। इस दो दिवसीय बारहवीं महासभा का उद्घाटन सत्रह जनवरी को किया गया। खम्बो लामा समागिन गोम्बोजोव के अनुरोध पर साल उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी शुरुआत की गई थी। अगला प्रश्न।
जनवरी 2024 में विंग्स इंडिया 2024 कार्यक्रम कहाँ आयोजित हुआ? ए मुंबई हवाई अड्डे, बी सफदरजंग हवाई अड्डा नई दिल्ली, सी बेगमपेट हवाई अड्डा हैदराबाद, डी पालम हवाई अड्डा नई दिल्ली। आंसर सी बेगमपेट हवाई अड्डा हैदराबाद। एक्सप्लेनेशन केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने 18 जनवरी 2024 को हैदराबाद के बेगमपेट हवाई अड्डे पर एशिया के सबसे बड़े विमानन एक्सपो विंग्स इंडिया 2024 का उद्घाटन किया। इस कार्यक्रम में 106 देशों के 1500 प्रतिनिधि और 5000 व्यापारिक आगंतुक शामिल हो रहे हैं जो एरोस्पेस इंजीनियर, एयरलाइंस, हवाई अड्डा एजेंसियों से जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न, अयोध्या के राम मंदिर को समर्पित स्मारक डाक टिकटों की एक सीरीज किसने लॉन्च की? A Draupadi Murmu, B Narendra Modi, C Yogi Adityanath, D Amit Shah. Answer B Narendra Modi. Explanation प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में राम मंदिर को समर्पित स्मारक डाक टिकटों की एक सीरीज और दुनिया भर के टिकटों वाली एक पुस्तक जारी की। छह अलग अलग डिजाइन के साथ ये टिकट श्री राम जन्मभूमि मंदिर के सार को दर्शाते हैं। गौरतलब है कि अयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम 22 जनवरी को संपन्न होगा।